हमने अपने घर का नाश्टा ऐसा बनाया जो यूरोप और अमेरिका में मजबूरी में खाया जाता है मैंने का ना पाव रोटी, डबल रोटी, बिस्केट अब हमने घर में शौक से लाना शुरू किया जादा तर घरों में ब्रेड पकोड़े नाश्टे में मैं देखता हूँ या ब्रेड का कोई न कोई प्रिपरेशन नाश्टे में मिलता है पूछो, कहते हैं बहुत इजी है इजी तो इटली भी है, सावर भी है, उत्तपम भी है, रसम भी है, दोसा भी है और हलुआ से ज़्यादा इसी कोई चीज नहीं सबसे सुरक्षित, सबसे पॉष्टिक हलुआ के बारे में आप जानते हैं मेरे पास कोई ऐसा पेशेंट आ जाए जो ऑपरेशन कराके आया हो अभी घंटे बर पहले मैं उसको कह सकता हूँ कि घी का हलुआ खालो इतना सुरक्षित है उस पेशेंट को रोटी नहीं खिलाई जा सकती डाल नहीं खिलाई जा सकती, चावल नहीं खिलाई जा सकता कम से कम पंदर दिन लेकिन मैं उसको ये जरूर कह देता हूँ कि आपरेशन खतम होते ही, जैसे होश आए हलुआ बनाके खिला देना देशी गाय के घी का क्योंकि वो हीलिंग में बहुत मदद करता है तो हलुआ से जादा तो कोई भी हमारे पास डिश नहीं है, जो पांच मिनट में बन सके, लेकिन वो हलुआ गाया भोरा है धीरे धीरे, पाव रोटी कभी कभी बच्चों का बहाना बना देते हैं जी खाते नहीं वो आपने खेलाने की आदत नहीं डाली तो वो खाएंगे क्यों यहां से ही हमारी जिन्दगी की डड़बड़ी शुरू हो रहे और यह सड़े मैदे की पाव रोटी, डबल रोटी कि आप जितनी खाएंगे कब जियत उतनी ही बढ़ेगी कब जियत बढ़ेगी तो शरीर की बीमारियां बढ़ने वाली है 103 बीमारियां होती है यह ध्यान रखे आज मेरे पास सुविधा नहीं है अगर LCD प्रोजेक्टर होता तो मैं आपको यहां दिखाता लसीडी है LCD प्रोजेक्टर होतो मैं आपको दिखाता कि जब आप यह खाते हैं न मैंने इसमें बहुत सुंदर स्लाइट्स बनाई होई कि जैसे पाउर रोटी खाते हैं तो अंदर क्या होता है पेट में जाने को डबल रोटी खाने के बाद क्या होता है चाव मीन और नूडल्स खाने के बाद पेट में क्या होता है, कैसे कैसे वो कहां कहां चिपकता है, कितने एरिया को वो कवर करता है, और फिर कैसे आपको कॉंस्टिपेशन बनाता है, और उसका बनाने का जो तरीका कोई देख ले तो उसको घ्रणा हो जाए, इतने खराब तर मैंने बताया, फ्रिज में रखा हुआ कुछ ना खाएं ना कुछ पियें, फिर आप बोलेंगे जी, कि क्या खाएं क्या पियें, जो चीज फ्रिज में नहीं रखी हो, और जिसको पवन इसपर्ष भरपूर हुआ हो, और जिसको सूरी का प्रकाश भी मिल गया हो, उसको फ्रिज में रखी हुई मत खाएं, फ्रिज में दूद रखना भी बंद कर देजें, दही भी मत रखें, इनको बाहरी रखें ना, तो आपके जीवन में स्वास्थ अपने आप आता चला जाएं, दूसरा एक नियम है, आयुरवेद का नियम है, अस्टांग हिरने का भी गो में और सभी रिशी ऐसा बोल कर गए है, कि जो जिन्दगी स्वस्थ रखनी हैं तो ठंडा पानी मत पीजे, पानी गरम करके पीजे, कम से कम उतना गरम हो जितना गरम आपका शरीर है, क्योंकि गरम पानी शरीर को बहुत तरह से सफाई कर देता है, टॉक्सिक वेस्ट को शर ठंडा गए है, दूसरा ये नियम है, तीसरा ये नियम है, कि आप जो भी खाना खाईए, ताजा खाईए, खाना चबा चबा के खाईए, क्योंकि बारत में चबाने का बहुत महत्तो है, यूरोप में नहीं है, यूरोप में क्या है ना ठंडी है, मैंने आपको बोला ना ठं से बने तो हमको तो चबा-चबा किखा region rd. और यूडोप में एक और मुश्किल कि ँनके जो मसूढे ना बहुत कड़े falando और कड़े मशूणों को साफ करना वो ब्रश से ही संभव है हाड हैं तो वो ब्रश करते हैं आप मतु биन की नकल करिया개lessly मसूले तो बहुत soft है इतने soft हैं कि थोड़ा भी ब्रश आड़ा तिर्चा चल गया तो खूनी खून निकले तो उनकी नकल करके tooth brush मत करिए फिर क्या करें दंतमंजन हैं हमारे पास और अगर ब्रश ही करना है तो नीम के दातों से अच्छा कोई नहीं क्योंकि उसके ब्रसल्स बहुत soft होते प्लास्टिक के brush के ब्रसल्स की तुल्ना में वो बहुत soft है तो दातों करना शुरू कर दीजे दंतमंजन करिए तो दात अच्छे रहेंगे मसूले भी अच्छे रहेंगे पानी कभी भी ठंडा मत पीजे पानी कर दो दात सुरक्षित रहेंगे गलाओी सुरक्षित रहेगा पेट भी अच्छा है हमेशा गुमउना पानी पीजे और आप तो अगर जेन दर्शन मानते है जेन धरम मानते है तो आप जानते हैं कि ज्यादा देर रखा हुआ पानी भी मत पीजे क्योंकि उसमें जीव व्रद्दी होती है तो ताजा पानी बना के पीते रहे ताजा पानी बना के माने हर समय हलका गुमूना करके पीते रहे चौता नियम ये है स्वस्त रहना निरोगी रहना कि खाना खाईये तो खूब अच्छे से चबाईये क्योंकि आपके मसूरे तो flexible है यूरोप में नहीं है और इतनी बार चबाईए जितने दात हैं एक दिन शीशे के सामने खड़े होके अपने अपने दात गिन लीजे किसी को 32 होंगे, किसी को 32 होंगे किसी को 28 होंगे तो रोटी का एक टुपड़ा मुं में डाला तो उतनी बार चबाईए जैसे 32 दात हैं तो 32 बार चबाईए 30 हैं तो 30, 28 हैं तो 28 खूब चबा के खाना खाईए आयरुवेद कहता है खाने को इतना चबाईए कि लार के साथ खाना मिले और पानी की तरह से उतर जाए तो जिन्दगी में कभी कोई बीमारी आने की संभावना नहीं फिर ऐसे ही नियमें एक छोटा सा कि पानी पीजिए तो घूट घूट भरके पीजिए जैसे गरम दूद पीते हैं वैसे पानी पीजिए सिप करके पानी पीजिए ताकि ज़्यादा लार शरीर में जाए लार जो है ना बाद पित कफतीनों को संतुलित रखती है तो घूट घूट पानी पीएंगे तो बहुत लार जाएंगी गट-गट-गट पियेंगे तो बहुत थोड़ी सी जाएगे एक स्वस्थ मनशुको जिन्दगी भर स्वस्थ रहना हो तो हर दिन साड़े चार से पांच लीटर लार की आवश रखता है वो सिप करके ही संबब है और आज से ये शुरू करिए सिप करके पानी पीना तीसरे दिन से आपको रिजल्ट मिलेगा जिनको भी एडियों में दर्द है न तीन दिन में गाहब हो जाए अगर घुटने में दर्द है न छे-साथ दिन में ठीक हो जाए कोई भी जॉइंट स्पेन है बारे तेरे दिन में चला जाए कितनी भी भेंकर संदिवात हो सिप करके पानी पीजे और एक सिप में उतना ही पानी लीजे एक चमच के बराबर उसको थोड़ी देर मुह में घुमाईए फिर पीजे अगर आपका बजन बहुत बढ़ गया है तो महिने डेड़ महिने में ही 5-6 किलो कम हो जाएगा अपने आप दिना कोई दवा खाए सिप करके पानी पी देशा अभी थोड़े दिन पहले मेरा एक दोस्त अमेरिका से लोटा है उसका 140 किलो बजन हो गया था तो उसको अम्रीका की जिस कंपनी में नौकरी करता था निकाल दिया क्योंकि वहाँ नौकरी से निकालने में 1 मिनट लगता है किसी को वहाँ जॉब कभी भी सुरक्षित नहीं है सिक्योर्टी नहीं निकाल दिया और उसको एक्सप्लेशन दिया कि हम आदमी को नौकरी पर रखते हैं, हाथी के बच्चे को नहीं रखते हैं, 140 किलो का, अब वो बिचारा बहुत घूमा, ये डॉक्टर, वो डॉक्टर, ये होस्पिटल, वजन कम हो जाए, किसी तरह से नहीं हुआ, अब आगया भारत, एक दिन तो वो जॉन आपकेंस में चला गया, तो वहाँ बोला कि आपकी ऊपर से कुछ खाल चीर देगे, वजन कम हो जाएगा, मास काटके निकाल देगे, अब वो कहें, अरे मुझे तो ये नहीं करा न, वापस आगया, बैंगलोर में रहता, एक दिन कहने लगा, राजी बई, आप कुछ बताओ, मैंने का कुछ मत करो, पानी बिन गुना पियो, और सिप करके पियो, अभी 9 महीने से वो ऐसा ही कर रहा ह अब वजन उसका 70 किलो, बिना कोई दवा के, बिना किसी एक्सरसाइस के, बिना किसी योग, बिना किसी प्राणाय होगे, खाली सिप करके पानी पियने का ये चमत का है, तो आप बहुत सारी बिमारियां इसी से ठीक कर सकते हैं, आपने देखा है कुट्ता कैसे पानी पीता ह कुट्ते को सुना कभी डायविटीज होता है, कभी नहीं होता है, चुडिया होती ही न चुडिया, कैसे पानी पीती है, एक चौच में एक ड्रॉप उठाएगी, फिर पियेगी, फिर थोड़ी देर रुकेगी, फिर दूसरी ड्रॉप, फिर पियेगी, फिर रुकेगी, चिडिया बनाई है, उसी ने हमको भी बनाया, जो आत्मा उसमें है, वो ही आत्मा हम में है, जो और्गन्स हमारे हैं, वो ही और्गन्स उसके है, बस वो खाने पीने का ध्यान रखती है, चिडिया कभी रात को नहीं खाती है, मनुष्य रात के बारे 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 बजे भी खात लेकिन मनुष्छ जो है ना वो भैस से भी गता गट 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 दो गिलास तीन गिलास पांच गिलास पीते रहता है आयुर्वेद में ये सूत्र है भोजनात्य विशमवाई माने भोजनात्य में पानी पिया तो विश पी लिया